अची किया अलग-अलग चौक चौराहों पर होली का दहन की तैयारिया पूरी कर ली गई है हलाकी होली का दहन मुरत के हसाब से रात बारा भजे संपन होगा मैलाए जो होली का पूजन और सज्जा में लगी हुई है उन्होंने खुशी का इजहार करते हुए कहा है कि इस बार खुल कर होली मनाने का मौका मिला है और लोग सा परिवार होली मना रहे है आप देख सकते हैं कि होली जैसा पावन तेवार है चौक चौराहों पर अगजा जलाने की तैयारी भी शुरू हो गई है जो आज रात के 12 बजे का शुब महुरत है तो ये राची के किशोर गंच और आप पारंपरिक रूप से बहुत ही खुबसूरत अगजा यहां पर तैयार किया जा रहा है महिलाएं देखे कितने सज धज कर यहां पर आकर के इसका जो पारंपरिक रूप से इसकी जो तैयारी होती है वो आप कंप्लीट करने लगी है और बहुत ही अच्छे माहौल में बहुत किसी कोवीट के डर के नहीं किसी तरह की परेशानी किया इस बार अच्छे मौसम में होली का तेवार आया है सबसे पहले तो आप बताईए कि इस बार अलग क्या है पिछले साल में कैसा महौल था पिछले साल तो कुरोना के कारण हम लोग बहुत ही डरे डरे हुए थे और बाहर नहीं निकल रहे थे एक दो जन निकल रहे थे बस अपना रिती रिवाज निभा प्राचीन प्रमपराओं से जो हमारे बड़े बुजू करते हैं हमी वहीं परपा को निभा रहे हैं इसको आपने सब कंप्लीट कर लिया आप जी हां बारा बज्य के बाद में सुमोहरत में होली का देहन किया जाएगा अब बताईए आपने क्या किया किया जो इनने क्या व और माता रानी सबकी जिन्दगी में खूब खुसियाली और इपनी खुसी भर्दे कि ऐसा दिन हम दुबारा ना देखें जा तयार हो चुका है होली का दहन जिसको बोलते हैं और परमपरिक लिबास में जिस तरह से महिला है यहां पर कट्टा हो रही है देखें वहां भी द कि यह जो इस बार की हो ली है वो बेहत खास है क्यूंकि हर तरह से महावल साजगार है कैमरामन कुनाल के साथ मैं शाहनवाद अक्तर न्यूज 11 भारत रांट लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस 11 भारत सच है तो दिखेगा